Vivo Y15 Play Store की आईडी कैसे बनाए। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Techie Raj YouTube Channel पर। तो दोस्तों आज के इस वीडियो पर मैं आपको बताऊंगा कि वीवो का जो यहाँ पर फ़ोन है उसमें आप Play Store ID कैसे बना सकते हैं। Play Store ID होता क्या है मैं आपको वो भी बता देता हूँ। साथ ही साथ दोस्तों यहाँ पर Play Store ID आपको कहाँ पर जाके बनाना है, कैसे बनाना है, कौन सा आईडी यूज़ होता है, तो वह सब दोस्तों आज के इस वीडियो पर हम डिस्कस करने वाले हैं। ठीक है, तो उसके लिए दोस्तों वीडियो को अंत तक देख लीजिए और यहाँ पर दोस्तों आप भी जान लीजिए Play Store ID कैसे बना सकते हैं वीवो फ़ोन पे। तो वीडियो शुरू करने से पहले जाके चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ ही साथ दोस्तों bell icon को भी क्लिक जरूर कर लीजिएगा। यदि आप ऑनलाइन से पैसा कमाना चाहते हैं उसके लिए हमने वीडियो डिस्क्रिप्शन पर लिंक दे रखा है, आप जाके चेकआउट कर सकते हैं। तो सबसे पहले तो दोस्तों चलिए यहाँ पर हम जाते हैं सेटिंग के अंदर पे। ठीक है, सेटिंग पर जाने से पहले मैं आपको एक बार प्ले स्टोर पर भी ले जाना चाहता हूँ। तो आइए प्ले स्टोर पर जाते हैं। प्ले स्टोर पर जाने के बाद दोस्तों आपका जो आईडी है वो यहाँ पर शो करेगा। ठीक है, तो यहाँ पर क्लिक करते ही आपका पूरा आईडी शो कर जाएगा और ये आईडी जो है ये है गूगल आईडी। ठीक है, तो प्ले स्टोर का जो आईडी है वो आपको गूगल आईडी से ही मिलेगा। तो गूगल आईडी आपको क्रिएट करना होगा सबसे पहले। गूगल आईडी क्रिएट करने के बाद ही दोस्तों आप प्ले स्टोर को साइन इन कर पाओगे। ठीक है, तो यहाँ पर दोस्तों प्ले स्टोर का आईडी अलग से नहीं होते, तो प्ले स्टोर का जो आईडी होते हैं वो है आपका जीमेल अकाउंट। जीमेल अकाउंट बनाने से Play Store ID खुद ब खुद वही सेट हो जाएगा। ठीक है, तो चलिए देखते हैं कैसे हम Play Store ID बना सकते हैं या फिर जीमेल आईडी बना सकते हैं। उसके लिए हमें सेटिंग पर जाना है। सेटिंग पर जाके स्क्रॉल डाउन करके नीचे जो है आ जाना है। नीचे हमें मिलेगा अकाउंट एंड सिंक, उसमें जाना है। उसमें जाने के बाद दोस्तों हमें यहाँ पर एड अकाउंट पर सबसे नीचे में जाना होगा। ठीक है, एड अकाउंट, एड अकाउंट पे जाने के बाद दोस्तों आपको गूगल पर क्लिक करना है। आप देख सकते हैं यहाँ पे, तो गूगल पर क्लिक कर देना है। उसके बाद दोस्तों आपको नीचे में दोबारा से जाना है एड अकाउंट पे। तो यहाँ पर दोस्तों ये बैक हो गया। ठीक है, तो एक बार आइए देख लेते हैं। तो यहाँ पर दोस्तों आप देख सकते हैं चेकिंग इन्फो हो रहा है। ठीक है, उसके बाद अपना पासवर्ड भर दीजिए। तो दोबारा से चेकिंग इन्फॉर्मेशन हो रहा है और यहाँ पर आपको बार-बार जो है पासवर्ड देने को कह रहा है। ठीक है, तो इस बार ऐसा हुआ तो मैं एक बार सेटिंग को जो है पूरा क्लोज कर देता हूँ, लेकिन शायद इस बार हो जाएगा। ठीक है, तो अभी हो चुका है। तो अभी दोस्तों यहाँ पर हम जो है पहुँच चुका है साइन इन पेज पर। तो Play Store ID कैसे बनाए, उसके लिए दोस्तों हमें यहाँ पर क्रिएट अकाउंट पे क्लिक करना है। जैसे ही क्रिएट, क्रिएट अकाउंट पर क्लिक करोगे, माई सेल्फ उसमें आपको क्लिक करना है। ठीक है, बिजनेस के लिए नहीं बना रहे, आपको फॉर माई सेल्फ क्रिएट कर देना है। उसके बाद दोस्तों आपको यहाँ पर फर्स्ट नेम भरना होगा। ठीक है, आप जो भी यहाँ पर फर्स्ट नेम भरना चाहते हैं, तो यहाँ पर दोस्तों चलिए इसको थोड़ा सा चेंजेस कर देते हैं।
तो इसको चेंजेस करने के बाद दोस्तों आइए नेक्स्ट पर क्लिक करते हैं। नेक्स्ट पर क्लिक करने के बाद दोस्तों हमें यहाँ पर बेसिक, ठीक है, बेसिक इन्फॉर्मेशन उसको भरना होगा। तो बेसिक इन्फॉर्मेशन होता है क्या है यहाँ पर दोस्तों आप देख लीजिए, enter your birthday and gender बता रहा है। तो बस आपको यहाँ पर सेट करना है आपका बर्थ डेट, ठीक है। तो यहाँ पर दोस्तों मंथ मैंने सेट कर दिया, डे मैंने सेट कर दिया, उसके बाद ईयर मैंने सेट कर दिया। उसके बाद जेंडर आपको यहाँ पर देना है, तो जेंडर दोस्तों मेल देते थे। उसके बाद नेक्स्ट पर क्लिक करते हैं। नेक्स्ट पर क्लिक करने के बाद दोस्तों आपको आपका जो ईमेल आईडी है उसको क्रिएट करने का ऑप्शन मिलेगा। यदि आपको ऑन से क्रिएट करना है तो आप यहाँ पर कर सकते हैं, ठीक है। तो चलिए हम इसको सेलेक्ट करते हैं, नेक्स्ट पर क्लिक करते हैं। उसके बाद आपका पासवर्ड वगैरह यहाँ पर दे देना है। पासवर्ड दोस्तों आपको एट कैरेक्टर वाला पासवर्ड देना होगा, ठीक है, स्ट्रॉन्ग पासवर्ड। आप अपने मोबाइल नंबर को भी देख सकते हैं, मोबाइल नंबर वगैरह यहाँ पर भर देते हैं तो आपको वो चीज़ याद रहेगा, ठीक है। तो आठ से लेकर दस नंबर यहाँ पर आप भर दीजिए, लेटर्स नंबर सब कुछ मिक्सअप करके भर दीजिए। उसके बाद दोस्तों आपका जो पासवर्ड है वो सेट हो जाएगा। तो यहाँ पासवर्ड वगैरह सेट करने के बाद आपको कॉन्फर्मेशन भी देना है। कॉन्फर्मेशन वगैरह देने के बाद आपको नेक्स्ट पर क्लिक करना है, ठीक है। नेक्स्ट पर क्लिक करने के बाद दोस्तों आपका जो अकाउंट है वो क्रिएट हो जाएगा। बस आपको एग्री करते जाना होगा, ठीक है। तो मैं आप आ, मैं इसको यहीं पर छोड़ दे रहा हूँ क्योंकि दोस्तों मेरे पास ऑलरेडी बहुत सारे जीमेल अकाउंट है ऑलरेडी। तो ये जो है दोस्तों लास्ट प्रोसेस तक मैंने आपको शो करके बता दिया है। तो पासवर्ड देने के बाद आपको I agree करते जाना है। उसके बाद आपका आईडी बन जाएगा। आईडी बनने का आईडी बन जाने के बाद प्ले स्टोर में जाइए, खुद ब खुद आप साइन इन कर पाओगे उस जीमेल अकाउंट के साथ, ठीक है। तो इस तरीके से दोस्तों प्ले स्टोर की आईडी बनाया जाते हैं वीवो के फ़ोन पे या तो फिर किसी भी डिवाइस के अंदर पे। तो वीडियो अच्छा लगा वीडियो को जाके लाइक करें। आज के इस वीडियो पर बस इतने ही। Thanks for watching.